hello guys, आज की इस नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा किसी भी साइज के Suit Ki Fitting kaise Karen. अगर दोस्तों आपको कोई सा भी साइज हो सकता है, लेकिन Suit Ki Fitting kaise Karen अपने साइज के हिसाब से, वो आपको आज की वीडियो में मैं डिटेल में सिखाऊंगा। छोटी सी वीडियो है, अच्छे से वॉच करेंगे तो आप एक ही बार में सीख जाएंगे किसी भी साइज के Suit Ki Fitting kaise Karen. अगर दोस्तों हमारे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। आइए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और सीखते हैं कुछ नया। जैसे कि दोस्तों ये हमारे सूट के पल्ले, ये एक दोस्तों हमारा बैक पल्ला है और एक हमारा फ्रंट पल्ला है। तो इसमें हम फिटिंग के निशान किस तरीके से लगाएंगे, कैसे हम सूट की फिटिंग करेंगे, वो आपको फुल डिटेल में आगे वीडियो में सीखने को मिलेगा। सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है, जैसे इसमें हमने गला वगैरह नहीं बनाया है, अगर आप चाहते हैं कि हम गला वगैरह बना लें तो गला आप बना सकते हैं, लेकिन इसमें हमने गला नहीं बनाया, सिर्फ आपको सूट की फिटिंग करना सिखाएंगे। अब नॉर्मली हमें क्या करना है, जैसे हमारे अंदर की तरफ है सीधा साइड, फ्रंट पल्ला हम साइड में हटा देंगे। उसके बाद दोस्तों ये हमारा है बैक पल्ला, ठीक है। तो बैक पल्ला इस तरीके से हमें बिछाना है। इसमें दोस्तों हमारा पीछे का गला नहीं बनेगा, क्योंकि दोस्तों इसमें जो हमारा गला बनेगा वो बनेगा हाफ कॉलर, ठीक है, हाफ कॉलर बनेगा। अगर आपका पीछे गले वाला भी सूट हो तो सेम जैसे मैं आपको Suit Ki Fitting करना सिखाऊंगा उसी तरीके से ही आपको करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा बैक पल्ला बिछ गया, ऊपर की तरफ है ये हमारा सीधी तरफ है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये हमारा फ्रंट पल्ला है, तो इसको इसमें हमारा गला कटिंग करा हुआ है, लेकिन इसमें हमने गला अभी बनाया नहीं है, ठीक है। जब हम सूट की फिटिंग कर लेंगे उसके बाद हम इसका गला बनाना, इसका गला हम रेडी करेंगे, ठीक है। जब हमारी सूट की फिटिंग हो जाएगी उसके बाद हम इसका गला रेडी करेंगे। इसके बाद दोस्तों जैसे हमारा ऊपर की तरफ है सीधी साइड, लेकिन हमें क्या करना है, इसके अंदर इस तरीके से बिछानी है सीधी साइड, ठीक है। अब इसमें हमें क्या करना है, अपनी तरफ ऊपर साइड रखनी है उल्टी, और इस इधर दोनों दोस्तों रखनी है हमें सीधी साइड। इस तरीके से बिछाने के बाद अब यहाँ पर दोस्तों हम जब कटिंग करते हैं सूट की, तो यहाँ पर क्या करते हैं, कुटके लगाते हैं। जैसे एक कुटका यहाँ पर हमारा लगा हुआ है, एक कुटका हमारा यहाँ पर लगा हुआ है, एक कुटका हमारा लगा है चेस्ट में, ठीक है। इस तरीके से लगाने के बाद हमें क्या करना है, इसमें हमारे चारों तरफ कुटके लगे हुए हैं सूट में। अगर हमारी कटिंग की वीडियो आपने देखी होगी तो उसमें मैं आपको कुटका लगाना सिखाता हूं। इसी तरीके से ही दोस्तों जब हम वहां पर कुटका लगाते हैं तो जब हम फिटिंग करते हैं सूट की तो हमें काफ़ी लाभ मिलता है इन कुटकों का, ठीक है। इस तरीके से आपको क्या करना है, ये कुटके आपको आपस में मिलाना है, ठीक है। इधर भी हमारे कुटके हैं, इधर भी दोस्तों आपको आपस में मिलाना है फिनिशिंग से, ठीक है। इस तरीके से आपको अच्छे से सेट करना है, कुटके आगे पीछे ना हो आपके। अगर कुटके आपके आगे पीछे हो जाएंगे तो क्या होगा, हमारी जो सूट की फिटिंग होगी, जो हमारे पल्ले होंगे वो आगे पीछे जॉइंट हो जाएंगे। इस तरीके से हमने चारों कुटके इस तरफ मिला लिए और तीनों चारों कुटके इस तरफ हमने मिला लिए। अब हमें क्या करना है, नॉर्मल इसमें सूट की फिटिंग के निशान लगाने हैं। अब जब दोस्तों आप सूट जब कटिंग करें तब प्रेस लगाकर जब आप सूट कटिंग करते हो तो यहाँ पर क्या होती है, सेंटर की हमारी क्रिच बन जाती है, तो हमें इसमें निशान लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे यहाँ पर हमारी क्रिच बनी हुई है जगह पे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जैसे अगर आप नॉर्मल कटिंग कर देते हैं बिना प्रेस की तो उसमें दोस्तों हमारी क्रिच नहीं बन रही, नहीं बनती है। तो वहाँ पर क्या करेंगे, हम क्रिच इसकी जो बीस सेंटर निकला निकालेंगे, आप बीस सेंटर किस तरीके से निकालेंगे वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे दोस्तों हमारा यहाँ पर पल्ला है, इधर पल्ला है दोस्तों, तो हमें क्या करना है, सूट का पल्ला इस तरीके से नापना है टोटल। तो टोटल पल्ला दोस्तों जो हमारा हुआ वो 24 इंच हो गया, 24 इंच का हाफ हिस्सा हो गया 12 इंच, ठीक है। इस तरीके से हमें निशान लगाना 12 इंच पे। अब उसके बाद दोस्तों कमर का हम हाफ निकालेंगे। कमर यहाँ पर 22 इंच है टोटल, हमारी कमर 22 इंच है तो हाफ हिस्सा हो जाएगा यहाँ पर 11 इंच का, ठीक है। इस तरीके से हमें निशान लगा देना है। अब उसके बाद दोस्तों हिप है, हिप का पल्ला हमें सेंटर निकालना है। हिप यहाँ पर हमारी 24 इंच है, हाफ हिस्सा हो जाएगा 12 इंच। इस तरीके से हमें निशान लगा देना है 12 इंच पे। ये दोस्तों हमारा सेंटर निकला है, ठीक है, ये हमारा सेंटर हो गया। अगर आप प्रेस लगाकर कटिंग करते हैं तो आपका सेंटर ऑटोमेटिक पहले से होगा, सेंटर निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब इस तरीके से ये हमारा सेंटर आ गया। अब हमारा यहाँ पर नाप जो है, जैसे चेस्ट साइज हमारी है 40 इंच, कमर है दोस्तों हम यहाँ पर हमारी 36 इंच और हिप साइज है दोस्तों यहाँ पर 42 इंच, ठीक है, 42 इंच हमारा हो गया। अब यहाँ पर दोस्तों 40 का हाफ हो गया, 40 का जो हाफ होगा दोस्तों वो हो जाएगा हमारा 20 इंच और 36 का जो हाफ होगा वो हो जाएगा 18 इंच और 42 का जो हाफ हो जाएगा वो हो जाएगा 21 इंच, ठीक है। इस तरीके से हमारा ये हाफ नाप निकल आया। हाफ नाप दोस्तों यहाँ पर हमारा लगता है। अब यहाँ पर नॉर्मली क्या करेंगे, जैसे 40 इंच चेस्ट हमारी, हाफ नाप हो गया 20 इंच, तो हमें क्या करना है, 20 का हाफ हो जाएगा 10 इंच, तो 10 इंच यहाँ पर हमें रखना है सेंटर पे, ठीक है। सेंटर पे इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर हम लगाएंगे 20 इंच पे निशान और इधर लगा देंगे शुरू में, ठीक है। इस तरीके से हमारा ये निशान लग जाएगा, ठीक है। ये हमारे चेस्ट का निशान लग गया। अब उसके बाद हमें कमर का निशान लगाना है। कमर है हमारी 36 इंच, ठीक है, कमर हमारी 36 इंच है तो हाफ हिस्सा लगेगा। 36 का जो आधा हो जाएगा वो हो जाएगा 9 इंच। इस तरीके से हमें जो कुटका लगा हुआ उसी के सामने इस तरीके से हमें इंची टेप रखना है। हाफ हिस्सा हो जाएगा 9 इंच, तो इस तरीके से हमें लगाना है निशान। यहाँ पर 18 इंच पे लगा देंगे हाफ हिस्सा और इधर लगा देंगे शुरू में, ठीक है। ये दोस्तों जो हमारे निशान लगते हैं वो कुटके के सामने लगते हैं। अब उसके बाद दोस्तों हिप का निशान लगाएंगे। हिप है दोस्तों इस यहाँ पर हमारी है वो 21 इंच है, हिप हमारी 21 इंच है और यहाँ पर दोस्तों 21 इंच का हाफ हिस्सा लगेगा 10.5 इंच। सेंटर पर 10.5 इंच रखेंगे और यहाँ से हमें शुरू में निशान लगाना है। उसके बाद दोस्तों 21 इंच पे यहाँ पर हमें निशान लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से ये हमारा निशान लग जाएंगे। अब दोस्तों बारी आती है इसकी सेफ कैसे देंगे। यहाँ पर नॉर्मली निशान लगाने के बाद हमें लेनी है ये सेफ अंटी, ठीक है। सेफ अंटी से क्या होता है, जब हमारी सूट की कटिंग होती है तब भी इस्तेमाल होता है। अब यहाँ पर हमारी सूट की फिटिंग होगी तब भी हमें इस्तेमाल करनी है सेफ अंटी। अगर दोस्तों आपके पास सेफ अंटी नहीं है तो नॉर्मल दोस्तों आपको मार्केट में मिल जाएगी, जहां पर हमारे सिलाई से रिलेटेड मटेरियल मिलते हैं, सुई धागा वगैरह जहां मिलते हैं वहां पर हमारी नॉर्मली ये सेफ अंटी मिल जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या करेंगे, चेस्ट का निशान और कमर का निशान इस तरीके से सेफ अंटी ऊपर से बराबर से रखेंगे और कमर का निशान इस तरीके से हमें सेप देने हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारा सेफ लग जाएगी निशान।
अब कमर का निशान और हिप का निशान इस तरीके से हमें निशान लगाना है, शेप देनी, ठीक है, सेफंटी की मदद से। ये हमारा निशान लग गए यहाँ तक दोस्तों, हमारा ये निशान लग गया। यहाँ पर हल्का सा पॉइंट बन रहा है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर हल्की सी गुलाई देनी है हाथ की मदद से, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से पॉइंट नहीं बनाना है, एकदम गुलाई हमारी आनी चाहिए कमर में, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ से चेस्ट साइज और कमर का नाप इस तरीके से रखना है सेफंटी, और यहाँ पर हमें निशान लगा देना है। हिप साइज और कमर का इस तरीके से सेफंटी रखनी है और हमें सीधा निशान लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर हमारा चाक ओपन होंगे इस जगह पे। अब यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, कमर में भी हमारा पॉइंट बन रहा है तो इसमें भी हम गुलाई का निशान इस तरीके से लगा देंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारी गुलाई बन जाएगी। कमर में हमारा पॉइंट नहीं होना चाहिए, एकदम फिनिशिंग से गुलाई आनी चाहिए। अब इस तरीके से ये हमारे निशान लग गए। अब बारी आती है दोस्तों जो हमारी चौक होती है, चौक इस्तेमाल हमें अच्छे से करनी चाहिए। जैसे कई बार क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर हमारी किनारी काफ़ी ज़्यादा मोटी होती है चौक की, तो हमें क्या करना होता है, यहाँ पर जब भी हम निशान लगाते हैं वो पतली चौक से लगाते हैं। अब कैसे इसको पतला करते हैं वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे ही हमारी चौक है और ये हमारी कैंची है, तो कैंची को ओपन करेंगे इस तरीके से, ठीक है। ओपन करने के बाद दोस्तों हल्का हल्का हमें क्या करना है, ये किनारी हल्की हल्की इस तरीके से चौक इसकी घिसनी है, ठीक है। दोनों तरफ से हल्का हल्का इस तरीके से चौक घिस देंगे तो क्या होगा, ये हमारी किनारी इसकी पतली हो जाएगी, ठीक है। जब भी हम सूट की कटिंग या चौक कहीं पर भी इस्तेमाल करते हैं तो पतला इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, क्योंकि दोस्तों अगर मोटा हो जाएगा हमारा निशान तो कहीं कई बार क्या होता है सूट में जब हम सिलाई लगाते हैं तो टाइट लूज का भी शिकायत हो जाती है, ठीक है, अगर हम मोटा चौक इस्तेमाल करते हैं तो। इस तरीके से नॉर्मल हमारी फिटिंग के निशान लगने के बाद हमें जो फिटिंग के निशान लगाए उसी पे ही प्रॉपर तरीके से हमें सिलाई लगानी है, ठीक है। हम सबसे पहले सिलाई लगा लेते हैं, फिर उसके बाद आपको सूट सीधा करके दिखाएंगे जो हमारा नाप है वो फिक्स बैठा है या नहीं। यहाँ पर दोस्तों जो मैंने आपको निशान लगाना सिखाया था उसी फिट निशान पे ही हमने फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अब दोस्तों इसे हम सीधा करेंगे और आपको नाप के दिखाते हैं कि हमारी फिटिंग सही आई है या नहीं। इस तरीके से हम सीधा कर लेंगे। इस सूट का दोस्तों मैंने गला नहीं बनाया है, कंधी भी मैंने अटैच नहीं करी है। नॉर्मल दोस्तों मैं आपको सूट की फिटिंग करना सिखा रहा हूँ। अगर दोस्तों आप चाहें तो आप गला बनाकर कंधी ज्वाइंट करने के बाद भी फिटिंग लगा सकते हैं या फिर पहले भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। अब क्या करूंगा दोस्तों, इसको अच्छे से बिछाने के बाद यहाँ पर हमारा पीछे का गला नहीं बना हुआ है क्योंकि दोस्तों इसमें हमारा हाफ कॉलर बनेगा, इसलिए दोस्तों मैंने पीछे का गला नहीं बनाया। अगर आपका पीछे का गला बनता है तब भी दोस्तों इसी तरीके से ही फिटिंग होगी जैसे मैं आपको सिखा रहा हूँ। और दोस्तों आपका हाफ कॉलर हो या बंद कॉलर हो, कैसा भी आपका सूट हो, जैसे मैं आपको फिटिंग करना सिखा रहा हूँ सूट की, सेम उसी तरीके से ही होगी, ठीक है। और कोई सा भी साइज होना चाहिए आपका, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने सीधा कर लिया है, अब मैं इसको नापता हूँ। इस तरीके से नापेंगे। यहाँ से सबसे पहले मैं चेस्ट नापता हूँ। चेस्ट दोस्तों इस तरीके से बराबर से हम रखेंगे, ठीक है, इंची टेप बराबर से रखेंगे और यहाँ से हम नापेंगे। तो यहाँ पर चेस्ट साइज थी वो हमारी 40 थी, 40 का हाफ हो गया 20 इंच तैयार आ गई, ठीक है। और कमर का नाप लेंगे हम इस तरीके से। कमर दोस्तों यहाँ पर हमारी 36 इंच थी, हाफ हिस्सा हो गया 18 इंच, तैयार नाप आ गया हमारा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हिप का नाप लेंगे। हिप साइज दोस्तों यहाँ पर था हमारा 42 इंच, हाफ हिस्सा हो गया 21 इंच, तैयार नाप आ गया हमारा।
अब इस तरीके से जब हम सूट की फिटिंग लगाते हैं उसके बाद दोस्तों हमें नापना भी होता है, जैसे हमने नाप के आपको दिखाया उस तरीके से नापना भी होता है, क्योंकि दोस्तों कई बार होता है हमारे गलत भी निशान लग जाते हैं। इसलिए दोस्तों हमें जब भी सूट बनाना चाहिए नाप कर बनाना चाहिए, नाप कर ही निशान लगाने चाहिए, आइडिया से कोई काम नहीं करना चाहिए। अगर दोस्तों आप आइडिया से काम करेंगे तो क्या होगा, आपकी ऑल्टर आएगी सूट में। कई बार क्या होता है दोस्तों हम आइडिया से ही फिटिंग लगा देते हैं तो उसमें हमें कई सारी सिलाई लगानी पड़ जाती है, क्योंकि दोस्तों बार बार हमारा सूट लूज हो जाता है, टाइट हो जाता है, तो हमें उसमें ऑल्टर बार बार करनी पड़ती है। तो इसीलिए क्या होता है दोस्तों हमेशा हमें नाप तोल कर ही सूट बनाना चाहिए। अब दोस्तों मैंने सिखाया इसमें 40 चेस्ट के हिसाब से सूट की फिटिंग करना। आपका दोस्तों हैवी से हैवी साइज हो, कम साइज हो, कोई सा भी आपका साइज हो, लेकिन जो फार्मूला रहेगा फिटिंग करने का यही रहेगा जैसे मैंने आपको समझाया, लेकिन आपका साइज जो रहेगा वो चेंज हो सकता है, ठीक है। अगर आपका सेम यही साइज हो तो इसी तरीके से आप फिटिंग कर सकते हैं, कोई सा भी साइज हो, लेकिन तरीका यही रहेगा जो मैंने आपको समझाया है और सिखाया। अगर दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना। अगर दोस्तों आपको फिर भी कोई डाउट लगता है हमारी वीडियो में तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में दोस्तों मैंने आपको सिखा दिया किसी भी साइज के सूट की फिटिंग कैसे करें। अगर दोस्तों आपको सिलाई से रिलेटेड वीडियो और भी देखनी है तो हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, या फिर दोस्तों इसी वीडियो में ही आपको कुछ क्लिपें दिखाई दे रही होंगी, कुछ वीडियो दिखाई दे रही होंगी, वहां से क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को लाल कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। Thank you for watching. Video अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना।